आज नया अध्याय आरंभ करने वाले हैं हम लोग। क्या नाम है अध्याय का? बंगाल का उदय, है ना। अभी तक हम लोगों ने देखा क्या क्या है कि भाई किस प्रकार से जो है यूरोपीय पहुंचे और यहां आकर के उनमें से कर्नाटक युद्ध के बाद यह सिद्ध हो गया कि किसी प्रकार जो है यहां पर शासन रहेगा किसका? अंग्रेजों का। किसका शासन रहने वाला है? व्यापारी के तौर पर। अभी तक हम लोगों ने यही समझा है, क्या? व्यापारी के तौर पर अभी सबसे पावरफुल कौन हो गए हैं? अंग्रेज। और इकलौते वही हैं जिनके पास अभी सेना है। डच और डेनिश जा चुके। मान लेते हैं अभी क्या है, डच तो हमको पता है बेदरा के युद्ध में हारे थे और छियानवे में चले जाएंगे, और डेनिश भी पहले ही बेच बाच के जा चुके हैं। पुर्तगाली यहां बचे हैं, बचे रहेंगे 1961 तक, परंतु अब पुर्तगालियों के बारे में पढ़ने की आवश्यकता नहीं। क्यों? क्योंकि वो व्यापारी के तौर पर कुछ जगह में सीमित रहेंगे। फ्रांसीसी भी बचे हैं, जाएंगे कब? 1956, 1956, आजादी के बाद गए हैं दोनों, ठीक है बात। तो 1956 में वो लोग जाएंगे और उसके बाद में फिर जो है, और कहां कहां पर रहे वो लोग? कराईकल, माहे, पौंडीचेरी, यनम, इस जगहों पर व्यापारिक तौर पर रहे। तो अब पुर्तगाली और फ्रांसीसी को हम नहीं पढ़ेंगे। दूसरी तरफ इन पांचों में से अंग्रेज ही थे केवल जिनकी शक्ति जो है बढ़ रही है। अब हम जब भी मराठा, मैसूर और बंगाल पढ़ेंगे, हम इसको वास्तव में अंग्रेजों की स्थिति क्या कैसे बन रही थी उसके अनुसार पढ़ेंगे। लेकिन बंगाल राज्य में अंग्रेजों की स्थिति क्या थी, बंगाल को पढ़ने के पीछे हमारा जो मुख्य उद्देश्य है वो ये है कि आखिर प्लासी का युद्ध हुआ क्यों, बक्सर का युद्ध हुआ क्यों, इस कारण को समझना है, इस बात को हमको समझना है। क्योंकि प्लासी और बक्सर के युद्ध, इन दोनों युद्धों ने ही डिसाइड कर दिया था कि भारत में अंग्रेज केवल व्यापार नहीं करेंगे, परंतु यहां पर अब वो क्या करने वाले हैं, यहां के प्रशासन में अभी वो हिस्सा लेंगे। एक विदेशी कंपनी, विदेशी सरकार नहीं, ब्रिटेन का क्राउन, ब्रिटेन का संसद नहीं, बल्कि विदेश की एक कंपनी, वो भारत के प्रशासन तंत्र में प्रवेश कर रही है। बहुत बुरी खबर है ये। और ऐसा हुआ कैसे, इस बात को हम लोग समझेंगे आज की क्लास में, ठीक है बात। लेकिन प्लासी और बक्सर, हमारे क्लास का अंतिम उद्देश्य क्या रहेगा? प्लासी और बक्सर को समझना। लेकिन हम लोग उससे पहले समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर बंगाल में क्या हो रहा था। थोड़ा सा पीछे की ओर हम लोग जाएंगे, ठीक है बात। तो इसलिए हम बंगाल के उदय से जो है पढ़ना चालू करते हैं। हेडिंग क्या डालेंगे हम लोग, क्या? बंगाल। आज की क्लास में हम लोग बंगाल वाली चीजों को ज्यादा देखेंगे, पैरेलल में जो घटनाएं घटित हो रही होंगी उसको भी हम लोग देखेंगे, ठीक है। पैरेलल में कुछ घटनाएं घटित होती रहेंगी, उनको भी हम लोग समझेंगे कि हाँ भाई इसी साल तो ऐसा हुआ था, इसी साल तो ऐसा हुआ था। ये आप अपने कॉपी में मेरे साथ साथ जो लोग भी लिखते हैं हिस्ट्री की कॉपी में एक पेज अलग या हर पेज में एक लाइन ऐसा खींच करके रख दिए करना, हाँ इसी साल किसी और क्षेत्र में ये वाली घटना हो रही थी, ऐसा आपको पता होना चाहिए, ठीक है बात। चलो बंगाल, जब भी मैं एक शब्द बोल रहा हूं बंगाल, तो आपके दिमाग में कहीं पश्चिम बंगाल तो नहीं आ रहा है?
पश्चिम बंगाल आना चाहिए, लेकिन सिर्फ पश्चिम बंगाल नहीं। बंगाल कहने का तात्पर्य क्या है? हाँ बोलते जाओ, बांग्लादेश, बिहार, उड़ीसा, झारखंड, सब बोल दे। हाँ झारखंड भी तो बोलोगे ही। आज की स्थिति से अगर देखें हम लोग तो बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, ये बांग्लादेश, ठीक है बात, इधर असम का क्षेत्र, मतलब थोड़ा सा असम वाला इलाका, ये सब मिला करके, ये सारा का सारा क्षेत्र मिला करके, ये क्षेत्र मिला करके क्या बना हुआ था भाई? बंगाल। ये थोड़ा सा इधर का क्षेत्र भी इसमें शामिल था, ये वाला क्षेत्र भी इस तरीके से इसमें शामिल था, ठीक है बात। ये है हमारा वो बंगाल जिसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ये वो बंगाल है जिसमें शामिल क्या क्या है? बिहार, झारखंड, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश, मुख्य रूप से असम का थोड़ा क्षेत्र, इतना क्षेत्र जो है शामिल है किसमें? बंगाल में, ठीक है। अभी अलग देश कुछ बना नहीं है। तो इस बंगाल के बारे में यदि हम लोग चर्चा करें, बंगाल हमेशा से ही दिल्ली सल्तनत का और उसके बाद फिर मुगल साम्राज्य का अभिन्न अंग रहा है। लगातार कभी कोई कोई राजा जो है जीत गए, कभी कुछ रहा, जैसे हुमायूं के टाइम पर यहाँ पर शेरशाह सूरी जो है ज्यादा एक्टिवेटेड मोड में था वगैरह हम लोग देखते हैं, लेकिन बाद में फिर हुमायूं आया, अकबर, शाहजहां, इन सब के टाइम पर बंगाल जो है उन्हीं का ही क्या है क्षेत्र रहा, ठीक है बात। जहांगीर के बाद में गद्दी पर बैठता है कौन? शाहजहां। शाहजहां जब गद्दी पर बैठता है, शाहजहां के तीन बेटी और चार बेटे, जिनमें से एक बेटे का नाम है शाह सुजा। क्या नाम है? शाह सुजा। सबसे पहले हम कहानी चालू करेंगे शाह सुजा की। और भी इसके बेटे, उनके बारे में भी पढ़ेंगे नहीं। इनका, इसका जो लायक बेटा निकला कौन था? औरंगजेब। अब वो बाद में डिसाइड करेंगे लायक था ना लायक था, जैसा भी था। गद्दी पर तो शाहजहां के बाद में वही बैठेगा। जिस प्रकार औरंगजेब दक्षिण का सूबेदार बनाया गया था, या कहना चाहिए उपराज्यपाल बनाया गया था, वैसे ही शाह सुजा बनाया गया था कहां का? बंगाल का। कहां का भाई? बंगाल का। शाहजहां के टाइम से हम लोग कहानी चालू कर रहे हैं, औरंगजेब गद्दी पर नहीं बैठा है अभी। तो सबसे पहला नाम हम लोग लेंगे क्या यहां पर? शाह सुजा। शाह सुजा ने ऐसा क्या किया था कि इसका नाम ले रहे हैं? शाह सुजा ने क्या किया था? बात है सोलह सौ इक्यावन की। कब की बात है? 1651। शाह सुजा कौन है? शाहजहां का बेटा। शाह सुजा का मतलब इसका डेफिनेशन भी लिख करके रखो, कभी आपको कंफ्यूजन ना हो। शाहजहां का पुत्र, औरंगजेब का भाई, तो आधिकारिक व्यक्ति है ये भी। यहां का क्या बना हुआ है भाई? उपराज्यपाल। तो इसने क्या किया, सोलह सौ इक्यावन में, 1651 में ये एक बढ़िया अंग्रेजों को अपॉर्चुनिटी देता है। होता क्या है कि बंगाल में एक मुगल खानदान की एक महिला का तबीयत बहुत ज्यादा खराब रहता है।
अब मुगल शाही वंश की महिला का तबीयत खराब है, जल्द से जल्द उसको ठीक होना है, तो एक अंग्रेजी डॉक्टर है, नाम है बॉटन। क्या नाम है डॉक्टर का नाम क्या है भाई? बॉटन, बॉटन ऐसा टाइप का कुछ तो नाम था इसका, ठीक है। बॉटल बस मत बोल देना बेचारे को, बॉटन, ठीक है। तो ये जो कैप्टन बॉटन है या डॉक्टर बॉटन है, ये क्या करता है, उस शाही महिला का उपचार करता है और शाही महिला का उपचार देकर खुश हो जाता है कौन? शाह शुजा। कौन खुश हो गया? शाह शुजा। इसलिए शाह शुजा ने एक निर्णय लिया। शाह शुजा जो है एक अधिकार पत्र दे देता है, इसी कारण एक अधिकार पत्र देता है जिसका नाम है निशान। क्या नाम है इसका? निशान नाम का एक अधिकार पत्र दे देता है। ये अधिकार पत्र के अनुसार अंग्रेजों को, अंग्रेजों को बंगाल प्लस बिहार प्लस उड़ीसा, बंगाल, बिहार और उड़ीसा के क्षेत्र में, और अभी के अनुसार बोलोगे तो झारखंड भी उसमें शामिल कर सकते हो आप, बंगाल, बिहार, उड़ीसा के क्षेत्र में इनको तीन हजार रुपए वार्षिक, तीन हजार रुपए वार्षिक के बदले क्या मिल गया यहां पर? व्यापार का अधिकार, व्यापार अधिकार। समझे इस बात को कि इनको हर वस्तु में टैक्स या समय-समय पर टैक्स देने की जरूरत नहीं है। अंग्रेज केवल क्या करें, तीन हजार रुपया वार्षिक पहुंचा दें और तीन हजार रुपया वार्षिक के बदले में इस क्षेत्र में मुक्त व्यापार करते रहे, जितना व्यापार करना है करते रहे। समझ गए बात को? तो यहां पर यह अंग्रेजों की एक प्रकार की बड़ी जीत थी। अंग्रेज आए कब है बताओ? पहला कंपनी की तरफ से पहला आदमी कब आया? सोलह सौ। पहला इनका कंपनी कब कहां खुला था? अनधिकारिक रूप से सूरत सोलह सौ आठ। याद करो उस समय ऐसी स्थिति थी कि जहांगीर ने बोला था कि हां आप कंपनी खोल लो, लेकिन पुर्तगालियों के दबदबे की वजह से उसको क्या करना पड़ा था, आदेश वापस लेना पड़ा था। बताया था मैं ऐसा, हाँ कि ना? अभी की स्थिति क्या आ गई, सोलह सौ ग्यारह में उनको मुश्किल से मसूलीपट्टनम, गोलकुंडा शासक ने अधिकार दिया था, तो सोलह सौ ग्यारह में मसूलीपट्टनम में क्या खुला है उनका पहला फैक्ट्री। हाँ ये बात अलग है कि इन्होंने पुर्तगालियों को हराया, इसलिए सोलह सौ तेरह में सूरत में अधिकार पूर्वक इन्होंने फैक्ट्री खोली, जहांगीर ने अधिकार दिया था। वो सोलह सौ ग्यारह और ये सोलह सौ इक्यावन, सोलह सौ इक्यावन में इसको क्या मिल, इन लोगों को क्या मिला, बंगाल, बिहार और उड़ीसा में तीन हजार रुपए वार्षिक कर के बदले मुक्त व्यापार। क्या ये बड़ी जीत नहीं है? आने वाले चालीस पचास सालों में इतना दबदबा। देखो अभी सोलह सौ इकसठ वाली घटना, मतलब पुर्तगाली राजकुमारी विवाह वाली घटना नहीं हुई है। यही सब दबदबा कारण बनेगा, पुर्तगालियों को समझ में आएगा कि अब अंग्रेजों से पंगा नहीं लेना है, इसलिए घटना इंपॉर्टेंट है। इसलिए क्या है ये घटना इंपॉर्टेंट। आई बात समझ में, हाँ कि ना?
चलो, तो इनको निशान मिल गया, इनको बंगाल, बिहार, उड़ीसा के क्षेत्र में व्यापार करने मिल गया। अब यहां पर भी ठीक ठाक बात चल रही है, ठीक है। अब दूसरी तरफ में क्या क्या हो रहा है, दूसरी तरफ मैं यहां पर खाली ईयर लिख दूं तो मुझे लगता है तब भी आप लोग को याद आ जाना चाहिए। 1661 में इनका पावर बढ़ेगा थोड़ा सा और पुर्तगाली वाला। ऐसी सारी घटनाएं पैरेलल में घटित हो रही हैं और हम बंगाल के इतिहास में पहुंच जाते हैं सीधा सोलह सौ अंठानवे, sixteen ninety eight. Sixteen ninety eight में यहां पर अजीमुशान है। कौन है यहां पर? अजीमुशान। अजीमुशान जो है यहां का उप गवर्नर है। कहां का? बंगाल का। बंगाल का उप गवर्नर कौन है? अजीमुशान। अब ये अजीमुशान का डेफिनेशन क्या है? ये औरंगजेब का पोता है, औरंगजेब का पोता। देखो औरंगजेब गद्दी पर बैठ गया है 1658 में। कब का बैठ गया है? औरंगजेब 1658 में बैठ गया है। ये अगर आप मुगल, अ, काल पढ़े हैं तो आपको पता होगा, नहीं पता तो मैं थोड़ा सा रिवाइज करा देता हूं कि शाहजहां के चार बेटे तीन बेटियां, आपस में सबका उत्तराधिकार का युद्ध चलता है, लंबा चौड़ा युद्ध होता है, धर्मत का युद्ध वगैरह, बहादुरगढ़ का युद्ध वगैरह सारे युद्ध होते हैं। अंततः शाह शुजा जो है पराजित, यही सबसे पहले चालू किया था शाह शुजा। दारा शिकोह सबसे बड़ा वाला कहां बैठा था? दिल्ली में। और दारा शिकोह क्या था? वो थोड़ा सा साहित्य में रुचि रखने वाला। दारा शिकोह के ऊपर इतिहास में प्रश्न बनते हैं। दारा शिकोह के किसके ऊपर? उनके कृतियों के ऊपर, कौन कौन सी कृतियां लिखी थी। आ, आज से पहले भी psc में से, आ, उसके उपनिषदों के अनुवाद सिर्रे अकबर को पूछा जा चुका है, मजमूल बहरीन को पूछा जा चुका है, ये सब पूछते हैं। दारा शिकोह जब दिल्ली में बैठा था तो सबसे पहले बहादुरगढ़ का युद्ध करने के लिए शाह शुजा ही कूदा था 1658 में। दारा शिकोह ने पराजित किया। बाद में दक्षिण में बैठा था औरंगजेब, ये जाकर के दारा शिकोह को पराजित करता है, फिर उसके बाद में शाह शुजा को पराजित करता है। कुल मिलाकर के तीन चार ऐसे युद्ध होते हैं जिस पर अभी चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन पूरी राजनीतिक स्थिति ऐसी बनती है कि फाइनली 1658 में गद्दी पर कौन बैठ जाता है? औरंगजेब। कौन गद्दी पर बैठा? औरंगजेब। और औरंगजेब जो है वो 1658 से लेकर के 1707 तक बैठा रहेगा। कौन? औरंगजेब। औरंगजेब गद्दी पर बैठेगा। औरंगजेब के बाद में यहां गद्दी पर बैठेगा कौन? बहादुर शाह प्रथम। कौन बैठेगा? बहादुर शाह प्रथम। वही बहादुर शाह प्रथम का बेटा है अजीमुशान, ठीक है। तो ये जो है बहादुर शाह प्रथम का बेटा बोलो या औरंगजेब का पोता, औरंगजेब को ज्यादा जानते हैं तो मैं सीधे उसके पोते के रूप में डिफाइन कर रहा हूं। औरंगजेब का पोता है अजीमुशान और ये बंगाल के उप गवर्नर के तौर पर मौजूद है यहां पर। इसने क्या किया 1698 में ये और बड़ा जबरदस्त काम करता है। क्या करता है भाई साहब, इसको थोड़ा और प्यार आ जाता है अंग्रेजों से। ये बोलता है कि भाई लोग एक काम करो, सूतानाती प्लस गोविंदपुर, गोविंदपुर और कालीकाता, इन क्षेत्रों की जमींदारी अंग्रेजों को दे दी इसने। इन क्षेत्रों की जमींदारी अंग्रेजों को, मतलब व्यापार ही क्यों कर रहे हो तुम लोग, तुम एक काम करो, तुम, तुम और लूट लो, लो जाओ ऐस करो, गधा कहीं का। क्या किया इसने, अंग्रेजों को जमींदारी दे दी। हमारे भारतीय राजा ही उन लोग को सह देते जा रहे हैं, समझ रहे हो। आए तो थे वो लोग व्यापार करने ना, रगड़ के टैक्स लो उनसे और उनसे व्यापार करना सीखो और देखो कि उनके देश में कितना फायदा हो रहा है, उसके अनुसार यहां रेट बढ़ाओ। डिमांड एंड सप्लाई वाली बात नहीं, आओ आओ भाई लोग तुम लोग आओ, यहां का जमींदारी ले लो। किसने किया ऐसा हरकत? अजीमुशान ने। किसने किया? अजीमुशान ने। क्लियर है बात, समझ में आ रही चीजें यहां तक? गद्दी पर कौन बैठा है दिल्ली के? औरंगजेब। तो औरंगजेब जो है ये सब देख रहा है, ठीक है, बढ़िया चल रहा है, व्यापार वगैरह बढ़िया चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। निशान मिल गया उनको, उनको जमींदारी मिल गई। अब 1700 में एक जबरदस्त बात, सन सत्रह सौ, 1700 में क्या होता है, एक व्यक्ति है, बहुत ही लायक व्यक्ति है, नाम है इसका मुर्शिद कुली खां। क्या नाम है इसका? मुर्शिद कुली खां जो है, इसको बनाया जाता है बंगाल का दीवान। क्या बनाते हैं इनको भाई? बंगाल का दीवान बनाते हैं। और जैसे ही ये बंगाल का दीवान बनता है, हिसाब किताब देखना ये सारा काम इसका रहता है। इसका मुर्शिद कुली खां का अजीमुशान के साथ में थोड़ा सा कलह क्लेश अनबन चालू हो जाता है, क्योंकि अजीमुशान गलत कर रहा है, लेकिन है तो बादशाह का बेटा, वो भी बादशाह कौन? भाई साहब औरंगजेब, थोड़ा भी दिमाग सनका काट देगा वो, ठीक है बात। लेकिन ये कौन है? मुर्शिद कुली खां। ये औरंगजेब के सबसे चहेते या सबसे अच्छे अधिकारियों में से एक था। तो एक आध बार मुर्शिद कुली खां औरंगजेब के बीच में बातचीत भी होती है अजीमुशान को लेकर, लेकिन ज्यादा कुछ बातचीत नहीं, चलो सब ठीक ठाक चल रहा है। अनबन आरंभ हो चुका है, अनबन आरंभ हो चुका है, औरंगजेब इन चीजों को देख भी रहा है। लेकिन 1700 की बात है और 1707 में मृत्यु हो जाती है किसकी? औरंगजेब की। 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हो गई। 1707 में कौन गद्दी पर बैठता है? बादशाह कौन बनता है? बहादुर शाह। कौन बैठता है भाई? बहादुर शाह गद्दी पर बैठता है। बहादुर शाह गद्दी पर बैठता है और लगातार कोई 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 बैठते हैं, यहां पर लाइन से बैठते जाएंगे। मेन बात आता है 1717 में, कब की बात आती है भाई? 1717, ठीक है, 1717। अच्छा, ये बताते हुए मैं एक घोषणा अभी कर देता हूं। घोषणा ये कि ध्यान रखिएगा, हम अभी बंगाल पढ़ रहे हैं, कुछ समय में हम लोग मैसूर पढ़ेंगे, हम, आ, मराठा पढ़ेंगे। बंगाल, मैसूर, मराठा पढ़ाते हुए मैं जिन जिन दिल्ली के बादशाहों के नाम लेता रहूंगा, उन्हीं दिल्ली के बादशाहों को आपको उत्तर मुगल काल के रूप में पढ़ना है।
उत्तर मुगल काल नाम का अलग से चैप्टर बना करके उन औरंगजेब के बाद के जितने भी क्या हुए हैं, बादशाह हुए हैं, उनको मैं अलग से क्लास नहीं लूंगा, क्योंकि उनका, उनके ऊपर क्लास लेना आपके लिए समय व्यर्थ करने जैसा है। मैं यहां से अभी घोषणा कर ही देता हूं, ये समझ में आ रही बात? cgpsc की तैयारी के दौरान हमें जो महत्वपूर्ण घटनाएं हैं उनके ऊपर ध्यान देना है। पूरे भारत देश में जो जो राजा हुए हैं उन राजाओं को पढ़ते नहीं रहना है। तो वे सभी बादशाह जिनका यहां पर नाम का आवश्यकता पड़ेगा वो सारे नाम मैं बताता जाऊंगा, उसके आसपास की घटना को आपको इसी क्रम में देखना है। क्लियर है बात? तो ये मैं आज ही इसीलिए बता दे रहा हूं कि आप अपने कॉपी में एक अलग से टॉपिक डालकर रख लेंगे, क्या दिल्ली के बादशाह, या बोल दो उत्तर मुगल काल, या बोल दो औरंगजेब के बाद का काल, वहां से लेकर अठारह सत्तावन में बहादुर शाह जफर तक का नाम मैं लूंगा जरूर, लेकिन जिसके काल में जो बड़ी घटना हुई है वही वाली। अब बाकी मान लो के बाद आपके पास में कुछ ऐसा प्रश्न बनता है कि वो कौन राजा था जिसको रंगीला की उपाधि दे दी गई थी, मोहम्मद शाह रंगीला, कौन ऐसी हरकत करता था, कौन वैसी हरकत करता था, अगर इस प्रकार के खुदाई कर करके प्रश्न आए गलती से प्री में, तो ये आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि एक बार बुक है उससे एक बार रीड आप लोग करें, ठीक है। कौन क्या करता था वाली बात को लेकर के हम लोग बहुत ज्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे। क्लियर है बात? समझ में आ रही बातें? हाँ कि ना? पक्की बात? चलो तो आगे बढ़ेंगे हम लोग बंगाल को लेकर के। सत्रह सौ सत्रह, तो सत्रह सत्रह की बात है, तो यहां पर अब देख लेते हैं बादशाह कौन बना हुआ है, फर्रुख सियर। कौन बना हुआ है भाई? फर्रुख सियर जो है यहां का बादशाह बना हुआ है। फर्रुख सियर को एक उपाधि मिली थी, बोलो तो क्या? हाँ, उत्तर, उत्तर मुगल काल को लेकर के ना ऐसे अचानक से छोटे मोटे प्रश्न या कहना चाहिए इस प्रकार के प्रश्न आ जाते हैं। तो इसको बोला गया क्या? घृणित कायर। क्यों बोला गया था समझते हैं। ये जो फर्रुख सियर है दिल्ली का बादशाह, इसने क्या किया था, इसने जो है ये फर्रुख सियर ने मुर्शिद कुली खां को ही सत्रह सौ सत्रह में, सत्रह सौ सत्रह में इसने मुर्शिद कुली खां को, मुर्शिद कुली खां को बंगाल के दीवान से ऊपर उठाकर इसको बना दिया था बंगाल का सूबेदार। क्या बना दिया इसको भाई? बंगाल का सूबेदार बनाया। एक तरफ इसने बंगाल का सूबेदार मुर्शिद कुली खां को बनाया, दूसरी तरफ इसने दस्तक दे दिया। दस्तक क्या है? एक प्रकार का जैसे निशान मैंने आपको बताया था अभी परमिशन लेटर, वैसे ही दस्तक भी क्या है, एक प्रकार का परमिशन लेटर है, अधिकार पत्र है, एक प्रकार का घोषणा पत्र है, जिसके अनुसार क्या हुआ, इसके अनुसार अंग्रेजों को वही बात को रिपीट किया इसने कि अंग्रेज जो है बंगाल बिहार प्लस उड़ीसा में तीन हजार रुपए वार्षिक कर के बदले मुक्त व्यापार करेंगे। क्या करेंगे लोग? तीन हजार रुपए। अच्छा, अब है तो सेम चीज, तो फिर क्या डिफरेंस आया? डिफरेंस ये आया कि भाई इस समय तक बंगाल के नवाब ने कहा था, अब स्वयं दिल्ली का बादशाह बोल रहा है। कौन बोल रहा है? दिल्ली का बादशाह उनको इस क्षेत्र में मुक्त व्यापार के लिए क्या है, अधिकार दे रहा है। इसका नाम क्या है भाई इस अधिकार पत्र का? दस्तक। आपको कई बार ऐसा पूछा था, दस्तक किससे जुड़ा हुआ, दस्तक क्या है? तो दस्तक एक अधिकार पत्र का नाम है। निशान क्या है? एक प्रकार का अधिकार पत्र जो अंग्रेजों को मिला था। तो यहां पर इनको दस्तक प्राप्त हो गया और अंग्रेज जो है अब यहां पर मुक्त व्यापार, अरे किसको? अंग्रेजों को। किसको भाई? अंग्रेजों को। अंग्रेजों को यहां पर मुक्त व्यापार का मौका मिल गया और अब यहां पर वो फ्री में बढ़िया ट्रेड कर रहे हैं। कहां? ये पूरा का पूरे क्षेत्र में, पूरे पूरे क्षेत्र में कौन कर रहे हैं? अंग्रेज व्यापार कर रहे हैं। दूसरी तरफ, दूसरी तरफ जो है मुर्शिद कुली खां को बनाया गया क्या? बंगाल का सूबेदार। तो बंगाल का सूबेदार बनते ही अब उसको और समस्या होगी इन सब बातों से। किसको? मुर्शिद कुली खां को। तो जैसे ये बंगाल का सूबेदार बनता है, हम एक बार अब मुर्शिद कुली खां के साथ में इतिहास देखेंगे। मुर्शिद कुली खां, क्या हेडिंग डालोगे भाई? मुर्शिद कुली खां, ये वही है। मुर्शिद कुली खां जो है ये वही व्यक्ति है जो अब बंगाल के नवाब बनने वाले हैं। बंगाल के क्षेत्र को अब ये एक प्रकार से थोड़ा स्वतंत्र रूप में करेंगे। मुर्शिद कुली खां चूंकि ये 1717 में बन गया है यहां का सूबेदार, इसलिए यहां पर लिख देते हैं हम लोग 1717 से 1727, 1717 से 1727 तक मुर्शिद कुली खां यहां पर कहां पर? बंगाल में बैठेगा। कहां बैठेगा भाई? बंगाल। हाँ, 1717 में बंगाल का सूबेदार बना और बाद में धीरे से ये नवाब की भी उपाधि लेगा। क्या उपाधि ले लेगा? नवाब की उपाधि लेगा। इससे पहले मुर्शिद कुली खां जब बंगाल का सूबेदार रहा, क्या रहा सबसे पहला इसके बारे में हम लोग क्या देखें? 1717 में बंगाल का सूबेदार, बंगाल का सूबेदार। लेकिन उसके बाद इसका अधिकार क्षेत्र बढ़ता है और इसको 1719 में, कब की बात है? 1719 में इसी के अधिकार क्षेत्र में उड़ीसा का भी इसको क्षेत्र दे, में उड़ीसा का क्षेत्र भी शामिल, उड़ीसा को भी इसी के क्षेत्र में शामिल कर दिया जाता है। ठीक है बात, उड़ीसा को भी इसी के क्षेत्र में शामिल कर देते हैं कि हाँ भैया उड़ीसा क्षेत्र को भी तुम ही संभालोगे। कब की बात है वो? 1719। तो जाहिर सी बात है अब ये एक छोटा सा बंगाल का सूबेदार नहीं रहा, अब ये धीरे से क्या बन रहा है, इस बंगाल क्षेत्र का नवाब बन रहा है और इसके अंतर्गत उड़ीसा की भी सूबेदारी आ रही है। तो इसने जो है उड़ीसा का, उड़ीसा का उप गवर्नर, उड़ीसा का उप गवर्नर, उपराज्यपाल ये बनाता है, उपराज्यपाल ये बनाता है किसको? सुजाउद्दीन को। किसको बनाता है भाई? सुजाउद्दीन, बोलो जोर से, जो कि इसका दामाद था। कौन था इसका दामाद? अपने दामाद सुजाउद्दीन को ये क्या करता है, उड़ीसा का राज्यपाल बना लेता है। ठीक है बात। 1719 में, 1719 में इसको अपने इस, इन, इसने क्या किया, अपने दामाद को उपराज्यपाल बना लिया। मुर्शिद कुली खां जो है ये अंग्रेजों की नीतियों को समझता था, ये जानता था अंग्रेज किस प्रकार की हरकत करने की कोशिश कर रहे हैं, और मुर्शिद कुली खां हर संभव प्रयास कर रहा था कि अंग्रेजों को ज्यादा से ज्यादा अधिकार ना मिले, और ये जनता के प्रति भी अच्छे विचार रखता था। इसलिए इसने दो तीन निर्णय लिए। सबसे पहला कठोर निर्णय इसका जो होता है वह है क्या, इजारेदारी प्रथा का आरंभ करना। खालसा प्रथा को इसने समाप्त किया, इजारेदारी व्यवस्था को इसने आरंभ किया। अब प्रश्न उठता है सर ये इजारेदारी क्या है, तो पहले तो थोड़ा सा नोट कर लो कि इजारेदारी व्यवस्था क्या नोट करेंगे हम लोग भाई, कि इसने खालसा प्रथा बंद और इजारेदारी आरंभ किया। इजारेदारी आरंभ लिख, लिखो, मतलब सुनो ध्यान से, इजारेदारी लिख लिया क्या, इजारेदारी व्यवस्था इसने आरंभ किया। ये क्या है देखो, अगर जमींदार, जमींदार क्या होते जाएंगे, layer by layer, layer by layer, उसी का बेटा क्या बनेगा जमींदार, उसी का बेटा जमींदार। अगर ऐसा चलता रहा तो जमींदार जो है क्या होते जाते हैं, धीरे धीरे किसानों के ऊपर हावी होते जाते हैं और मनचाहा टैक्स वहां से वसूलना चालू कर देते हैं। इसलिए अच्छे विचार के साथ इसने क्या किया था, इसने इस प्रकार के टैक्सेशन सिस्टम को, जिसमें क्या हो रहा था, जिसमें कि जमींदार किसानों के ऊपर अत्याचार कर रहे थे, या कहना चाहिए किसानों से जबरदस्ती ज्यादा टैक्स ले रहे थे, इस प्रकार की व्यवस्था को बंद करने के लिए इसने इजारेदारी व्यवस्था आरंभ की, ताकि नवाब और किसानों के बीच ये जो जमींदारों की एक जो पट्टी बंध गई है वो खत्म हो। जमींदार टैक्स ले रहे हैं और उसके बाद नवाब तक पहुंचा रहे हैं, इस पट्टी को हटाने के लिए उसने इजारेदारी व्यवस्था अपनाई। इस व्यवस्था के अंतर्गत क्या होता था कि किसी एक पर्टिकुलर क्षेत्र को, समझ लो तीन चार गांव दस गांव को मिला करके, उस क्षेत्र के जमीन का नापा जोखा लेकर उस क्षेत्र के उत्पादन क्षमता को देखते हुए उस क्षेत्र की बोली लगाई जाती थी कि भाई इस क्षेत्र में जो है इस इस प्रकार का क्या है उत्पादन क्षमता है, इतना उपज यहां पर होता है, तो यहां के किसानों का ध्यान रखने के लिए कौन है जो कितने बोली में जो है इस क्षेत्र से हमको टैक्स ला करके देगा। अभी फिलहाल इस व्यवस्था में विचार अच्छे हैं, बाद में यह व्यवस्था भी क्या बन जाएगा, लूट का एक साधन। जितने लोग भी छत्तीसगढ़ का इतिहास पढ़े हो उनको याद आ रहा होगा वेंकोजी का काल।
याद आ रहा है वेंकोजी का काल? वेंकोजी नागपुर में बैठे बैठे छत्तीसगढ़ की बोली लगा रहा था, हाँ कि ना? छत्तीसगढ़ राज्य की बोली लगा करके वो यहां पर भेज देता था। हम देखते हैं महिपत राव दिनकर, महिपत राव दिनकर से लेकर वो दिवाकर तक पूरा लूट खसूट हुआ था, हाँ कि ना? तो ये उस प्रकार की विचारधारा के साथ नहीं है फिलहाल कि जो ज्यादा पैसा देगा उसी को ठेका दे देंगे, नहीं। इजारेदारी व्यवस्था जो पीढ़ी दर पीढ़ी रूप से जमींदारी प्रथा चले आ रही है उसको तोड़ने के लिए, किसानों के साथ सही संबंध स्थापित करने के लिए ये इजारेदारी व्यवस्था अभी आरंभ की गई। अब बताओ इस सिस्टम से समस्या किसको होगी, किसानों को कि जमींदारों को? जमींदारों को होगी। तो यदि आपको ये शब्द अगर याद है कि इजारेदारी व्यवस्था किसानों के भलाई के लिए ये लेकर के आया था, तो आपको तुरंत ध्यान में आना चाहिए कि इसी मुर्शिद कुली खां के टाइम पर जमींदारी विद्रोह हुए थे। क्या हुए थे भाई यहां पर? जमींदारी विद्रोह हुए थे। इसके टाइम पर जमींदार विद्रोह हुए, तीन जमींदार विद्रोह हुए इसके टाइम पर, तीन जमींदार विद्रोह हुए थे इसके टाइम पर। सबसे पहला विद्रोह किया था सीताराम और उदय नारायण ने। किसने किया था? सीताराम और उदय नारायण, ये लोग मिलकर के एक विद्रोह करते हैं। याद रखना ये सारे विद्रोह कभी पूछे जाते हैं। एक किया था सुजात खान ने और एक किया था नजात खान ने। किसने किया था भाई? नजात खान ने। ये विद्रोह किया था किसने? सीताराम और उदय नारायण ने। दूसरी तरफ सुजात खां और नजात खां, तीन यहां पर विद्रोह हुए थे। सीताराम उदय नारायण एक साथ थे, बाकी दोनों। क्लियर है बात? तो तीन जमींदारी विद्रोह किसके काल में हुआ था? मुर्शिद कुली खां। ये इजारेदारी व्यवस्था किसने आरंभ किया था बंगाल में? मुर्शिद कुली खां। उड़ीसा को, उड़ीसा के क्षेत्र को भी कब शामिल कर लिया गया था? 1719 में। उड़ीसा का पहला उपराज्यपाल कौन बना? सुजाउद्दीन। कौन बना? सुजाउद्दीन। दामाद किसका है वो? मुर्शिद कुली खां का। अचानक से 1727 में मुर्शिद कुली खां की मृत्यु हो जाती है और 1727 में मृत्यु होने के बाद जो व्यक्ति अब उप गवर्नर बना हुआ है, उपराज्यपाल बना हुआ है, उड़ीसा क्षेत्र में है, वही क्या बनेगा अब हमारा नया नवाब। क्या बनेगा वो? नवाब बनेगा। क्लियर है बात? क्या ये सारा चीज आप लोग लिख चुके हो? हाँ कि ना? यदि फोटो खींचना है जल्दी से खींचो। चलो, तो ये हुआ क्या, किसके बारे में जाना हमने? मुर्शिद कुली खां के बारे में, ठीक है। अच्छा, एक पॉइंट यहां पर और रह गया था, वो बिल्कुल नोट करना एक बार। ये जो है किसानों के लिए तकावी ऋण भी आरंभ करता है। क्या करता है यहां पर? तकावी ऋण। तकावी ऋण, ये जैसे आजकल सहकारी बैंक है ना, किसानों को पहले ऋण देना और फसल उत्पादन होने के बाद में उनका क्या है, जो गवर्नमेंट जो पैसा देती है उसमें से काट करके फिर उनको देते हैं। लेकिन भाई किसानों को कम से कम साहूकारों का चक्कर काटना नहीं पड़ता ना, या ज्यादा ब्याज में फंसते नहीं बेचारे। वही गवर्नमेंट जो है क्या कर रहा है, अर्थात गवर्नमेंट कौन अभी फिलहाल? मुर्शिद कुली खां, वो किसानों को ऋण मुहैया करा रहा है कि भाई आप हमसे पैसे लेकर के उत्पादन करो और उसके बाद जो आपका फसल होगा उसके आमदनी के अनुसार फिर वापस कर देना। तो एक अच्छे राजा का ही पहचान है ना भाई ऐसा। तो किसानों के लिए काम तो कर रहे हैं मुर्शिद कुली खां। अगला जो है 27 में बन गया कौन? सुजाउद्दीन। कौन बन गया भाई? सुजाउद्दीन। चलो तो सुजाउद्दीन के बारे में देखते हैं हम लोग। हेडिंग डालिएगा सुजाउद्दीन। ये 1727 से लेकर के सत्रह तक रहेगा। अरे मैं इसको भी हटा दिया, चलो ठीक, 1739 तक। कब तक रहेगा मैंने कहा? हाँ ठीक है, हेडिंग डाल दीजिएगा क्या? सुजाउद्दीन। सुजाउद्दीन जो है 1727 से लेकर के सत्रह सौ उनतालीस, 39 ईस्वी तक ये रहेगा। ज्यादा कुछ काम के बारे में तो इसके नहीं रहता है जानकारी, परंतु एक दो बड़ी घटना इसके यहां पर जो हुई थी वो ये कि सुजाउद्दीन दामाद है किसका? मुर्शिद कुली खां का। अच्छा, ये मुर्शिद कुली खां वही व्यक्ति है जिसने मुर्शिदाबाद नामक शहर बसाया था। कौन सा शहर? मुर्शिदाबाद। मैंने आपको बताया था कि इसका अजीम हुसैन के साथ में क्या है, नहीं बनता, अनबन है, और इसीलिए पहले बंगाल की राजधानी हुआ करती थी क्या? ढाका। क्या हुआ करती थी भाई? ढाका। ढाका से ये अपनी राजधानी परिवर्तित करके लेके जाता है यहां मुर्शिदाबाद। कहां लेके जाता है भाई? मुर्शिदाबाद। ढाका से हटा करके कहां लेके गया राजधानी? मुर्शिदाबाद। कौन? मुर्शिद कुली खां। वो अजीम हुसैन के साथ में इसका बार बार अनबन चलते रहता है, कब तक ये सब झेलता रहेगा, उससे अच्छा क्या राजधानी चेंज कर दो। तो मुर्शिदाबाद को राजधानी किसने बनाया था? मुर्शिद कुली खां ने। किसने बनाया था? मुर्शिद कुली खां। अच्छा, मुर्शिदाबाद नाम का शहर बहुत पहले बसा चुका था, औरंगजेब के टाइम पर बसा चुका था, राजधानी बाद में बनाता है। ये मुर्शिदाबाद किसी चीज के लिए याद आ रहा है क्या आपको? किसके लिए भाई? गंगा नदी यहीं से दो वितरिकाओं में बढ़ जाती है, एक हुगली और एक भागीरथी, एक हुगली और एक भागीरथी। ठीक, गुड। ये जो सुजाउद्दीन है, इसी के टाइम पर 1733 में, 1733 ईस्वी में बिहार, बिहार भी बंगाल में शामिल हो जाता है। बिहार भी बंगाल में शामिल, मतलब बिहार की जिम्मेदारी भी किसमें शामिल हो गई? बंगाल में। और इस समय फिर बिहार का उपराज्यपाल, किसका उपराज्यपाल? बिहार का उपराज्यपाल या उप गवर्नर जो है बनाया जाता है कौन? अलीवर्दी खां। कौन बनाया जाता है भाई?
अलीवर्दी खां। आपको नया नाम मिल ही गया आखिर। अलीवर्दी खां कहां का उपराज्यपाल बन गया? बिहार का। कहां का भाई? बिहार का। देखो धीरे धीरे कहानी आगे बढ़ते जा रही है हमारी। और यहां पर ये जो जो काम मुर्शिद कुली खां ने किया था उसी काम को आगे बढ़ाते हुए शुजाउद्दीन जो है शासन करता है। बहुत ज्यादा यहां पर पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। ये चीज हमने देखा कि उड़ीसा, उड़ीसा जो है बना था क्या? उड़ीसा जो है एक जमींदारी क्षेत्र बना था बिहार के, अ, किसके अंतर्गत? बंगाल के अंतर्गत। कब की बात है? 1719। और उस समय उपराज्यपाल बना था शुजाउद्दीन, और आगे चल के वही बनता है क्या? बंगाल का नवाब। वहीं दूसरी तरफ बिहार का उपराज्यपाल कौन बना? अलीवर्दी खां, 1733 में। कब बनता है? 1733 में बनता है। और इसके बाद क्या होता है कि शुजाउद्दीन के मृत्यु के बाद सत्रह सौ उनतालीस में कौन बनेगा अब नवाब? जल्दी बताओ। नहीं बनेगा, सरफराज बनेगा। कौन? सरफराज बनेगा। मुझे पता था तुम लोग यही तुक्का मारोगे। सत्रह सौ उनतालीस से 1740 सरफराज बनता है। क्यों सरफराज बनता है? क्योंकि ये शुजाउद्दीन का बेटा है। शुजाउद्दीन का पुत्र है कौन? सरफराज। शुजाउद्दीन का पुत्र है सरफराज, और वो जो है गद्दी पर बैठता है। कौन बैठ गया? सरफराज गद्दी पर बैठता है। लेकिन ये आदमी उतना भी लायक व्यक्ति नहीं है। क्या है? नालायक है। क्या है? नालायक है। ठीक है बात। तो ये जो है दिन रात अयासी में व्यस्त रहने वाला आदमी है। अच्छा, इस समय तक शुजाउद्दीन और सरफराज के काल में भी कुछ बड़े व्यापारी लोग, कुछ अच्छे लोग जो है शामिल हो चुके हैं। ठीक है बात, जैसे जगत सेठ वगैरह, ये बढ़िया व्यापारी जो है अभी शामिल हो गए हैं। जगत सेठ जैसे लोग और भी लोग थे, व्याप-, बड़े व्यापारी लोग, कुछ सेनापति लोग, इन लोगों को समझ में आता है सरफराज जो है वो सही आदमी तो नहीं है। बंगाल का जितना बढ़िया नवाबी चल रहा है, जो मुर्शिद कुली खान ने जो काम किया, जो शुजाउद्दीन ने काम किया, वो पूरे काम को ध्वस्त करके रख देगा कौन? सरफराज। इस बात को ध्यान में रखते हुए कुछ व्यापारी वर्ग, कुछ सेनापति जा करके मिलते हैं किससे? अलीवर्दी खान से। किससे मिलते हैं? अलीवर्दी खान के, कि भैया आप नवाब बनने लायक व्यक्ति हो, वो राजा का बेटा है, नवाब का बेटा है, इसलिए नवाब बन जाएगा, ऐसा नहीं होना चाहिए। किसको बनाने के पीछे बढ़, बढ़ गए लोग? अलीवर्दी खान। और कुछ सैनिकों के सहमति से, सेनापतियों के सहमति से, कुछ व्यापारी वर्ग के सहमति से अलीवर्दी खां आक्रमण करता है किसके ऊपर? सरफराज के ऊपर। और एक युद्ध होता है घमासान, नाम है इसका गिरिया का युद्ध। क्या युद्ध होता है भाई? गिरिया का युद्ध।
गिरिया का युद्ध। और ये जो गिरिया का युद्ध है, बात है 1740 ईस्वी की। 1740 में गिरिया का युद्ध होता है, किसके किसके बीच होगा भाई जल्दी बोल दो। सरफराज और अलीवर्दी खां। किसके बीच? सरफराज और अलीवर्दी खां। जीतेगा कौन ये भी बता दो अब। जाहिर सी बात है हमारा हीरो कौन है अभी? अलीवर्दी खां। कौन जीतेगा? अलीवर्दी खां। हारा कौन? सरफराज। और अब आप लोग का नाम, जो चहेता नाम आप बोलने की कोशिश कर रहे थे, वो बैठेगा गद्दी पर। इसीलिए बस सरफराज को गद्दी पर बैठाना है, क्योंकि गिरिया का युद्ध के बारे में हमको जानना है। इतिहास में जरूरी नहीं कि प्लासी और बक्सर ही पूछे, इस क्षेत्र में हुए छोटी-छोटी घटनाओं को, छोटे-छोटे युद्धों को भी पूछा जा सकता है। ठीक है, जैसे लास्ट में हम लोगों ने, लास्ट क्लास में हम लोगों ने अडियार का युद्ध या अंबुर का युद्ध, ये सारा चीज देखे थे ना। जरूरी नहीं कर्नाटक के युद्ध के बारे में पूछे, उसके अंतर्गत के छोटे युद्ध को भी पूछा जा सकता है। ठीक है, या ये हो सकता है कि यही पूछ दे, गिरिया का युद्ध, अंबुर का युद्ध और मनिहारी का युद्ध या अडियार का युद्ध, चार युद्ध का नाम लिख देगा, बोलेगा इनको कालक्रम के अनुसार जमाओ, तो आपका दिमाग में बैठा रहेगा तब तो। तो ये कब हो रहा है देखो तो 1740, जमा के देखेंगे बाद में। अगला क्या हमारे पास? अलीवर्दी खां। कौन बन गया भाई यहां पर? अलीवर्दी खां। कब बन रहा है भाई ये? 1740। कब तक रहेगा ये? 1756 तक। कब तक रहेगा भाई ये? 1756 तक। देखो ये महत्वपूर्ण नहीं है कि ये कब बना, कब कब तक था, ये केवल इसलिए हमको जानना है कि इसके काल में कुछ बड़ी घटनाएं अगर घटित हुई हैं तो। अलीवर्दी खां जैसी गद्दी पर बैठता है उसके बाद में ये प्रशासन तंत्र को और सुधारता है, किसानों के लिए ये भी काम करेगा। ये बुद्धिमान शासक था, कूटनीतिज्ञ था, इसको पता था यूरोपीय शक्तियों के बारे में, यूरोपीय शक्ति किस प्रकार से अपना पैर जमा रहे हैं उस बारे में अच्छे समझता था, और ये जान चुका था अंग्रेजों की कुटिलता को भी, अंग्रेजों के बारे में जानता था, अंग्रेज कभी भी पलटवार कर सकते हैं। अलीवर्दी खां को लेकर के दो तीन डायलॉग हैं, दो तीन बातें हैं जो आप लोगों को जानना चाहिए। अलीवर्दी खां का मानना था कि ये जो यूरोपीय लोग जो आए हैं, ये पांचों के पांचों लोग, पांचों के पांचों देश, ये लोग मधुमक्खी की तरह हैं। जब तक इनको छेड़ोगे नहीं तो ये शहद की भांति, मधुमक्खी की भांति आपको शहद देते रहेंगे, और यदि इनको गलती से छेड़ दिए तो ये डंक मार मार के आपको बर्बाद कर देंगे। तो इसने यूरोपियों को किससे तुलना की थी? मधुमक्खियों से। इस पूरे वाक्य को ना बोल करके एग्जाम में आपके आ सकता है, यूरोपियों को या अंग्रेजों को मधुमक्खियों की भांति किसने कहा था? किसने कहा था? अलीवर्दी खान ने। क्या बोलेंगे हम लोग? अलीवर्दी खान ने क्या बोला था? यूरोपियों को यूरोपियों को मधुमक्खी, और मधुमक्खी को इसने बाकायदा डिफाइन किया, छेड़ोगे नहीं तो क्या मिलेगा? शहद, और अगर छेड़ोगे तो क्या मिलेगा? डंक। पहली बात इसने ये कही थी। दूसरी बात, इसका यह भी मानना था कि भाई यूरोपियों, यूरोपियों को जो है किलेबंदी करने ना दो, यूरोपियों को किलेबंदी ना करने दो, ना करने दो। वो लोग कितना भी व्यापार करने लगे, कितना भी बड़े हो जाएं, लेकिन वो व्यापारी के व्यापारी बने रहें। यहां अपनी सैन्य शक्ति बढ़ाना, यहां पर अपना मुद्रा चलाना, यहां किलेबंदी करना, ये सब काम ये यूरोपीय कभी मत पड़े, कभी ना करें। और इनमें भी कौन सबसे ज्यादा खतरनाक है बोल दिया था उसने? अंग्रेज ने। ये सारी बातों को एनालिसिस कर चुका था कौन? अलीवर्दी खां। कौन कर चुका था? अलीवर्दी खां। तो इसके दोनों स्टेटमेंट याद रहेंगे आपको। पहला क्या? मधुमक्खी वाली बात। दूसरा, इन्हें कभी भी किलेबंदी करने ना दो। अच्छा, अलीवर्दी खां जो है मुर्शिद कुली खां की तरह बंगाल के लिए बहुत सारे काम करने की कोशिश कर रहा था, काम कर भी रहा था, कोशिश क्या कर रहा था, बढ़िया काम ये कर भी रहा था। लेकिन इसके काल में एक बात बड़ी घटना होती है। ये क्या करता है, ये देखो मुर्शिद कुली खां जो है वो भी नवाब बन गया था, स्वतंत्र नवाब था वो बंगाल का, लेकिन उसके बावजूद वो हमेशा दिल्ली के बादशाह को नजराना भेज रहा होता था। दिल्ली के बादशाह को नजराना भेज रहा, नजराना भेजना मतलब कि क्या, कि हाँ भाई हम आपके अधीन ही हैं, ठीक है, यहाँ स्वतंत्र रूप से अपने निर्णय ले रहे हैं, लेकिन ठीक है फिर भी आपका हाथ हमारे ऊपर बना रहे, इस प्रकार की बात। लेकिन ये अलीवर्दी खां क्या करता है, इसके टाइम पर दिल्ली का बादशाह था, दिल्ली, दिल्ली का बादशाह था उस समय मोहम्मद शाह। दिल्ली का बादशाह कौन है? मोहम्मद शाह। इसने क्या किया था, मोहम्मद शाह को कुछ विशेष प्रकार का रिश्वत, घूस, नजराना इत्यादि देकर बंगाल को पूर्ण स्वतंत्र करवा लिया था। इसने क्या किया था भाई, बंगाल को पूर्ण स्वतंत्र करवा लिया था। ठीक है, किसी किसी किताब में बताया जाता है कि 2-3 करोड़ रुपए में इसने बंगाल को खरीद लिया था टाइप। ठीक है, एकदम ऑथेंटिक जानकारी नहीं है, लेकिन हाँ ठीक है, कुछ नजराना दे करके 2 करोड़ रुपया समथिंग दे करके क्या किया था इसने, दिल्ली के बादशाह मोहम्मद शाह से अलीवर्दी खां, अलीवर्दी खां ने क्या किया था, बंगाल को एक पूर्ण स्वतंत्र राज्य के रूप में बना लिया था। अच्छा, ये घटना जो है ये 1740 के आसपास की घटना है। कब की आसपास की घटना है भाई? 1740 के आसपास की घटना है। इस समय देश में सबसे बड़ी शक्ति बन चुके थे कौन? मराठा। कौन बन चुके थे भाई? मराठा।
मराठा बहुत शक्तिशाली हो चुके थे। मराठा छत्रपति शिवाजी के वंशज, यहां पर अब छत्रपति से ज्यादा ताकतवर बल्कि भोसले हो चुके थे। कौन हो चुके थे भाई? भोसले, पेशवा, ये लोग ज्यादा ताकतवर। सबसे पहले तो हम लोग देखेंगे कि इनके जो महामंत्री के तौर पर, सैन्य अधिकारी के तौर पर जो सबसे बड़ा पद था कौन था? पेशवा, है ना? पेशवा बाजीराव, सुने होगे नाम? एक movie आई थी बीच में, क्या तो नाम था, बाजीराव मस्तानी, देखे हो ना पेशवा? उसमें छत्रपति के अधीन थे, लेकिन इनका निर्णय ज्यादा सर्वमान जो रहता था। आप देखोगे आगे चल के पानीपत का युद्ध जब होगा, पानीपत का तीसरा युद्ध, तो पेशवा लड़ने जाता है। छत्रपति का बेटा भी था साथ में, जिद में था, नहीं जाता तो भी ठीक था, पेशवा ही जाता। गया और उसके चक्कर में वो भी शहीद हो गया, विश्वास राव। पेशवा कौन था उस समय बोलो? सदाशिवराव। कौन था? सदाशिवराव, है ना? सदा कौन था? सेनापति था। तो पानीपत के तीसरे युद्ध के दौरान हम लोग समझेंगे उसको। मराठा इस समय इतने शक्तिशाली थे 1740 के दौर में, ये दिल्ली से चौथ लिया करते थे। क्या लिया करते थे? दिल्ली से चौथ लिया करते थे, ठीक है। तो अगर दिल्ली का बादशाह बंगाल को स्वतंत्र घोषित कर देगा, किसी प्रकार बंगाल को स्वतंत्र घोषित कर देगा, तो मराठाओं को समस्या होगी कि नहीं होगी? हाँ कि ना? और इसी समस्या के कारण मराठा शासकों में से ये जो है ना मराठा, छत्रपति शिवाजी के जाने के बाद छत्रपति धीरे धीरे कमजोर हुए और आगे चल के जो है ये पूरा का पूरा जो इनका मराठा जो परिवार है वो अलग अलग रूपों में बढ़ जाता है। भोसले अलग, सिंधिया अलग, है ना, पेशवा अलग, और कौन कौन, होलकर, गायकवाड़, ये अलग अलग हो गए। नागपुर क्षेत्र में कौन थे? भोसले। कौन थे? भोसले। और उस समय था रघुजी भोसले। कौन था भाई? रघुजी भोसले। तो इसके इस हरकत के कारण, इसी हरकत के कारण क्या होता है कि 1740 से लेकर के 1751 तक इसको भोसले, और कौन सा भोसले? रघुजी भोसले, रघुजी भोसले के सेनापतियों के आक्रमण झेलने पड़ते हैं। हर साल, कभी-कभी साल भर में दो बार, दो बार, तीन बार, मतलब लगातार आक्रमण कर रहे हैं। कौन? मराठा। किसके ऊपर? अलीवर्दी खां। अलीवर्दी खां अपने पूरे शासन के दौरान सबसे ज्यादा किससे परेशान रहा? मराठों से। 1740 से 1751 तक आक्रमण करना, बार-बार आक्रमण करना छोटी मोटी बात नहीं होती है। और मराठा आक्रमण क्यों कर रहे थे? क्योंकि मराठों का दो चीज था उस समय, एक अपने क्षेत्र पर तो अधिकार कर लिए मराठा जो है अपनी एक मराठा शक्ति वो लोग बना चुके थे। ये लोग साम्राज्य विस्तार नहीं करते थे, ये लोग किसी दूसरे क्षेत्र में जाते थे तो वहां से चौथ लेते थे, मतलब वहां के रेवेन्यू का वन फोर्थ, 25% लेते थे।
अपने क्षेत्र से लेते थे सरदेशमुखी। क्या लेते थे? सरदेशमुखी। मराठा राज्य पढ़ेंगे तो इसको और डिटेल में मैं बताऊंगा, तो ध्यान से समझो कि ये दिल्ली से भी चौथ लेते हैं और दिल्ली का ये क्षेत्र अभी इसने स्वतंत्र कर दिया तो मराठों को समस्या हुई और मराठा परिवार में से भोसले परिवार, रघुजी भोसले ने लगातार आक्रमण करवाया किसकी ओर? अलीवर्दी खां। अब इसी बात को हम लोग थोड़ा सा छत्तीसगढ़ के इतिहास से जोड़ करके देखते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनो। यहां पर नागपुर में कौन है भाई? यहां पर है भोसले। यहां पर कौन है? भोसले। और ये आक्रमण करवा रहा है किधर? बंगाल में। यहीं पर पड़ता है हमारा छत्तीसगढ़, हाँ ना, यही हमारा छत्तीसगढ़। और इसीलिए छत्तीसगढ़ में आप देखते हो कि भोसले सेनापति भास्कर पंत, कौन आता है जी? भास्कर पंत आता है। और यहां पर, यहां पर बिलासपुर रतनपुर में उस समय रतनपुर राजधानी हुआ करता था ना, और रतनपुर में उस समय किसका शासन था? रघुनाथ सिंह का। किसका? रघुनाथ सिंह का यहां पर शासन था। और रघुनाथ सिंह जो है भास्कर पंत के आक्रमण को झेल नहीं पाता है, या बताते तो ये है, सुनने में ये आता है कि भास्कर पंत ने जब आक्रमण किया, रघुनाथ सिंह अपने बेटे के गम में भी था, शक्तिशाली राजा था नहीं, कलचुरी वंश के जो रत्न पृथ्वी जाजल्य वाला, जाजल्य देव के टाइम वाला जो ताकत है वो नहीं रहा था। ये जो कलचुरी वंश है वो अपने अंतिम घड़ी गिन रहा था, और रघुनाथ सिंह भी बुजुर्ग व्यक्ति हो चुका था। इसने जो है पहले ही, इसने क्या, इसकी पत्नियों ने सफेद झंडा दिखा दिया था, क्या कि भाई हम युद्ध नहीं करेंगे, आप आओ, आप आ जाओ, आ जाओ, चुपचाप एकदम क्या चाहिए ले लो, निकलो यहां से। तो और ये जरूरी था किसके लिए? भोसले के लिए। भोसले अर्थात मराठा छत्तीसगढ़ में आक्रमण करने नहीं आ रहे थे, वो वास्तव में आक्रमण करने कहां जा रहे थे? अलीवर्दी खां के ऊपर। किसके ऊपर? अलीवर्दी खां। लेकिन मान लो की बात, ये चुपचाप यहां से चले जाते, अब पीछे से मान लो बात कलचुरी वंश आक्रमण कर देता उनके ऊपर, तो, तो सामने से अलीवर्दी, पीछे से कलचुरी, फंस नहीं जाते मराठा। इसीलिए कभी भी इस तरीके के आक्रमण किए जाते हैं तो रास्ते में आने वाले राज्यों को अपना करद राज्य बनाते या मित्र राज्य बनाते हुए जाया जाता है। या तो मित्र बना लिए या तो अपना करद राज्य बनाए। तो छत्तीसगढ़ क्या बन गया? करद राज्य। अब यही 1741 के बाद से, 1742 पढ़ते हैं क्या? इकतालीस, 1741 से, कब से बात, कब की बात है? 1741 से हम देखते हैं भास्कर पंत, पंत के नेतृत्व में छत्तीसगढ़ जो है ये मराठों से पराजित होता है और रतनपुर मतलब कलचुरी वंश पराजित होता है, और कलचुरी वंश पराजित होते ही छत्तीसगढ़ में मराठा शासन आरंभ होता है। और उसके बाद फिर छत्तीसगढ़ में आप कुछ नाम पढ़ते हो, बिंबाजी, और व्यंकोजी, ऐसे सारे नाम पढ़ना आप चालू करते हो। चिन्मना जी, ऐसे सारे नाम आप पढ़ना चालू करते हो। हाँ कि ना? तो छत्तीसगढ़ का इतिहास जब भी आप पढ़ो तो उस दिन इस वाली कहानी को याद रखना। क्लियर है बात? या पढ़ चुके हो तो बहुत अच्छी बात है। फिर से ध्यान देंगे, अब हम अपने मुद्दे पर आते हैं। क्या कि भोसले यहां से, यहां से जो है भोसले की सेना बार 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 हर साल यहां से आक्रमण करती रही। अंततः ये अलीवर्दी खां जो है रघुजी से क्या करता है, संधि करता है। क्या करता है भाई, यहां पर 1751 में संधि होती है और इस संधि के तहत, इस संधि के तहत अलीवर्दी, अलीवर्दी वादा करता है। क्या वादा करता है? पहला वादा क्या वादा करता है? कितना देगा यहां से? बारह हजार, बारह लाख, बारह लाख रुपए वार्षिक चौथ देगा। क्या देगा भाई? बारह लाख रुपए वार्षिक चौथ। साथ ही साथ उड़ीसा के अधिकांश हिस्से की, उड़ीसा की सूबेदारी किसको दे दी गई? मराठों को। मतलब ये छत्तीसगढ़ से लेकर के इधर में लगा हुआ कुछ क्षेत्र जो है वो किसको मिल गया? मराठों का हो गया। किसका हो गया? मराठों का। कुल मिलाकर के अब बंगाल जितना बड़ा था अब उतना नहीं रहा, उड़ीसा का क्षेत्र अब मराठों में शामिल हो गया। क्लियर है बात? मराठे बहुत शक्तिशाली थे वास्तव में। अगर मराठे और अंग्रेज सही समय पे सही तरीके से भिड़ते तो अंग्रेज की धज्जियां उड़ जाती, यहां से निपट जाते वो लोग। समझ गए बात को? लेकिन कंडीशंस बदले, अलग-अलग दिक्कतें आई। 1761 में पानीपत का युद्ध हो गया, सबसे बड़ा दिक्कत तो वही रहा। ठीक है बात, चलो कोई बात नहीं। फिलहाल हम लोग देख रहे हैं अलीवर्दी खां के बारे में। अलीवर्दी खां के बारे में हमने क्या-क्या देखा कि इसने यूरोपियों को मधुमक्खी कहा है, इसने यूरोपियों को किलेबंदी न करने की कोशिश की है कि वो किलेबंदी करें ही ना, और अपने नेक्स्ट जनरेशन को भी यही सिखा रहा है। इसने दिल्ली के बादशाह मोहम्मद शाह से बंगाल को पूर्ण स्वतंत्र करवाया था, परंतु 11 साल तक इसने आक्रमण झेला था रघुजी भोसले के सेनापतियों का, और इसलिए इक्यावन में इसने संधि की थी अलीवर्दी खान ने, और बोल 12 लाख रुपए वार्षिक कर देने का, चौथ देने का वादा किया था, और उड़ीसा की सूबेदारी इसने दे दी थी। क्लियर है बात इतनी? हाँ कि ना? ये जो अलीवर्दी खां है ना, इसके कोई बेटे नहीं है, तो समस्या बनती है कि अब नवाब कौन बने। शायद इसके पास उतने अच्छे राज्यपाल भी नहीं रहे होंगे। हाँ, शायद इसके पास उस तरीके के क्या है, राज्यपाल भी नहीं रहे होंगे। मुर्शिदाबाद कौन बैठा है यहां पर? अलीवर्दी। कौन बैठा है यहां पर? अलीवर्दी। अलीवर्दी के कोई बेटे नहीं थे, पुत्र नहीं, लेकिन इसकी तीन बेटियां थी। कितनी बेटियां थी? तीन बेटियां थी। इसकी जो तीन बेटियां थी, ये तीनों बेटियों के जो पति थे, मतलब इसके दामाद, वो तीनों भी मर गए थे।
तीनों की तीनों बेटियां इसी क्या हो गई हैं? विधवा। ठीक है बात। तो इनकी बेटियों की कहानी जानने से पहले जल्दी से इतना को लिख लीजिए आप लोग। चलो लिख लिए क्या? खींच लिए फोटो वोटो लिख लिए? ठीक। चलो भाई, तो हम बात कर रहे थे इनके बेटियों की, है ना। तो इनकी तीन बेटियां हैं। कौन कौन है इनकी बेटी? एक, एक का नाम है इनके बेटी का नाम, जो बेटी बिहार गई थी शादी होकर के, इसका नाम है क्या? अमीना बेगम। क्या नाम है? अमीना बेगम। एक इनकी बेटी है, उड़ीसा गई थी शादी होकर के, क्या नाम था उनका जी? अरे पुराने लोग याद किया करो। क्या? अरे मोमिना बेगम या मोमुना बेगम बोलते हैं, मोमिना बेगम। ठीक है बात। एक इनकी बेटी शादी होकर गई थी ढाका, और जो ढाका आई थी इसका नाम था घसीटी बेगम। क्या नाम था? घसीटी बेगम। तीन बेटियां, अमीना बेगम, मोमिना बेगम और घसीटी बेगम। और ये तीनों की तीनों बेटियां क्या है हो गई हैं? विधवा। तो अब उत्तराधिकारी फिर से समस्या तो फिर वही वहीं पर आ गया। लेकिन इसका एक दौहित्र, मतलब इसका एक नाती, इसका एक नाती थोड़ा लायक टाइप का आदमी था, नाम है उसका अमीना बेगम का बेटा, नाम है उसका सिराजुद्दौला। क्या नाम है भाई? सिराज उद दौला। क्या नाम है? सिराज उद दौला। होता यह है कि अलीवर्दी खां जो है, अली, अलीवर्दी खां किसी कारणवश पेचिस हो गया था इसको, किसी कारणवश क्या सीधा सीधा बात है, क्या हो गया था? पेचिस हो गया था और पेट खराब हो गया था, इतना ज्यादा क्या है खराब हो गया पेट कि सीधा मृत्यु को प्राप्त हो गया। तो ऐसी बीमारियों को हल्के में ना ले, ठीक है बात। हाँ, अतिसार रोग, ये सब रोग से भी क्या है जान चली जाती थी, अब तो खैर उपचार है। तो ये अतिसार रोग के कारण से क्या हो गया भाई, इसकी मृत्यु हो गई। और मात्र तेईस साल की उम्र में गद्दी पर बैठा कौन? सिराजुद्दौला। कौन गद्दी पर बैठा? सिराजुद्दौला। तो चलिए सिराजुद्दौला को गद्दी पर बैठाते हैं, क्योंकि अब छप्पन जैसी मैं लिखा हूं तो आप समझ सकते हो कि अब कौन आने वाले हैं। प्लासी के युद्ध का समय आ चुका है। किसके युद्ध का समय आ चुका है भाई? प्लासी के युद्ध का समय आ चुका है भाई। छप्पन तक इसका शासन चला, ठीक ठाक शासन कर रहा था। ये भोसले वाली कहानी बस याद रखना आप लोग, ठीक है। तो अब कौन गद्दी पर बैठ गया? सिराज उद-दौला। सिराज उद-दौला, ये लो भाई, सिराज उद-दौला गद्दी पर बैठा। और ये बैठा सत्रह सौ छप्पन में और बैठा रहेगा सत्रह सौ सत्तावन तक। कब तक? अच्छा व्यक्ति था, लेकिन एक ही साल शासन कर पाएगा। क्यों एक ही साल शासन कर पाएगा देखते हैं। सिराज उद-दौला सत्रह सौ छप्पन में गद्दी पर बैठा। कौन है? कौन है ये?
अलीवर्दी पोता नहीं, नाती। अलीवर्दी खां का नाती, नाती है ना भाई, पोता थोड़ी है। अलीवर्दी खां उसके नाना थे, दादा थोड़ी थे, ठीक है बात। तो इसका नाती। लेकिन एक छोटी सी समस्या, समस्या क्या, अकेला नाती थोड़ी है भाई साहब, और भी तो नाती होंगे ना। तो ऐसा ही एक नाती है मोमिना बेगम का बेटा शौकत जंग। कौन है भाई? शौकत जंग। कौन है? शौकत जंग। अब जब सिराजुद्दौला गद्दी पर बैठा, उस समय की बंगाल की या भारत की स्थिति क्या है? सिराजुद्दौला के सामने कुछ बड़ी समस्याएं हैं। सिराजुद्दौला के सामने कुछ छोटी बड़ी समस्याएं हैं। क्या समस्या है और इस समस्या को हम लोग देखेंगे तभी तो समाधान कर पाएंगे ना। समस्या नंबर एक, अंग्रेज। कौन है समस्या? अंग्रेज। क्यों है अंग्रेज समस्या? इस बात को थोड़ा सा जानने के लिए हम लोग को कर्नाटक का युद्ध हम लोग को याद आना चाहिए। कौन सा युद्ध भाई? कर्नाटक। 1746 से 48 में हुआ और दूसरा युद्ध हुआ सत्रह सौ उनचास से चौवन तक, चौवन तक चला। और तीसरा युद्ध होगा सत्रह सौ, सत्रह सौ तिरसठ। इस दूसरे युद्ध के टाइम पर याद कीजिए हम लोगों ने पढ़ा था कि यहां पर अंग्रेज धीरे-धीरे ज्यादा पावरफुल हो रहे थे और यहां पर हम देखते हैं कि अंग्रेज कर रहे थे किलेबंदी। क्या करते थे भाई? न केवल अंग्रेज बल्कि फ्रांसीसी भी किलेबंदी कर रहे थे। हाँ वही, अब यहां से किलेबंदी वाला कार्यक्रम इनका चालू हो गया है। ये लोग क्या करने को, अच्छा इस किलेबंदी को रोक के रखा था कौन? अलीवर्दी खां। कौन रोक के रखा है? अलीवर्दी खां। लेकिन यहां पर हम लोग देखेंगे ये जो किलेबंदी का इनका जो कार्यक्रम है वो सत्रह छप्पन के बाद में ज्यादा जो है एक्टिव होकर के सामने आता है। क्यों? क्योंकि द्वितीय युद्ध के बाद में अब यह तय हो गया था कि किसी प्रकार जो है ये लोग रुकने वाले नहीं है और अंग्रेज जो है ज्यादा ताकतवर बन के उभरे थे। याद करो क्लाइव की बात, क्लाइव की घटना, और याद करो कौन आया था फ्रांसीसी गवर्नर बन के? कौन आया था? काउंट डी लाली। नहीं रे, जो पौंडीचेरी संधि करवाया था, गोडे हेयू। गोडे हेयू एक कमजोर फ्रांसीसी गवर्नर बन के आया, पौंडीचेरी की संधि कर ली, अंग्रेजों का पावर बढ़ गया और आगे चल के तो आएगा काउंट डी लाली, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा, उससे पहले की बात है ये। अच्छा, अंग्रेज और फ्रांसीसी ये एक क्या है, समस्या बने हुए हैं, ठीक है। लेकिन समस्या और भी इसके पास। समस्या क्या है? समस्या नंबर दो, शौकत जंग। कौन है? शौकत जंग। और समस्या नंबर तीन है घसीटी बेगम।
अर्थात ये तीनों समस्या के नाम को अगर हम लोग बोलें तो वास्तव में इससे, इसे जो है बाह्य आक्रमण का भी खतरा है या बाह्य परेशानी भी है, और ये दोनों तो इनके घर की बात थी, तो इसके पास आंतरिक भेदी भी थे। अब जब भी ऐसी स्थिति बनती है, याद कीजिए कर्नाटक की बात और हैदराबाद की बात, क्या होता था उस समय? कर्नाटक और हैदराबाद तबाह क्यों हुए थे? क्योंकि अनवरुद्दीन ने, क्योंकि नासिर जंग ने क्या किया था, अंग्रेजों को, फ्रांसीसियों को किसी न किसी तरीके से सह दिए थे ये लोग। अंग्रेजों को सह दिया था नासिर जंग ने, और किसने? अनवरुद्दीन ने। और दूसरी तरफ जो है फ्रांसीसियों को सह दिया था किसने? चांदा साहब और हाँ ना। तो बाहरी लोगों को अपने घर में घुसाओगे तो तबाह होगे ही होगे, ये बात तय है। इस बात को भी अलीवर्दी खान ने बोला था कि अंग्रेज या फ्रांसीसी या कोई भी यूरोपीय, क्योंकि पांचों ही यूरोपियों का केंद्र था बंगाल। आप पढ़े थे पुर्तगालियों का क्या था? हुगली। डच का क्या था? चिंचुरा। अंग्रेजों का कालीकाता, कोलकाता। डेनिस का क्या है? सेरामपुर। और फ्रांसीसियों का? तो यहां पर पांचों के पांचों लोग हैं। इसके बारे में अलीवर्दी खान ने कहा था कि इनको कभी भी व्यापार से आगे बढ़ के हमारे आंतरिक राजनीति में कभी भी प्रवेश नहीं देना, कभी भी प्रवेश नहीं देना है। इस बारे में किसने बताया था भाई? अलीवर्दी खान ने स्पष्ट कहा था। लेकिन अब समस्या यह है कि सिराजुद्दौला चाह रहा था कि वो हमारे आंतरिक राजनीति मत आए, लेकिन अंग्रेजों को पता चल गया था कि शौकत जंग भी बादशाह बनना, नवाब बनना चाहता है, और अंग्रेजों ने संपर्क किया किससे? शौकत जंग से, घसीटी बेगम से। चूंकि गद्दी पर बैठा है सिराजुद्दौला, इसलिए ये दोनों आपस में मिल जाते हैं और इनके ऊपर हाथ रखते हैं कौन? अंग्रेज। कुल मिलाकर के ये तीनों समस्या एक शक्ति बनके सामने खड़े हो जाते हैं किसके? सिराजुद्दौला। सिराजुद्दौला कौन है? ये तेईस साल का, तेईस वर्ष का बालक ही है, समझो बालक है, नवाब है। इससे भी छोटे छोटे लोग क्या हैं, बादशाह बने हैं, ठीक है। अकबर, अबे अकबर बन गया था चौदह साल में, ठीक है, लेकिन उसके ऊपर बाप जैसा बैठा हुआ था कौन? बैरम खां है, अट्ठारह साल की उम्र तक। अट्ठारह की उम्र में फिर उसको पता चलता है कि बैरम खां ज्यादा हरकत कर रहा है, इसलिए फिर क्या करता है, बैरम खां गेट क्या है, बाहर निकाल देता है। लेकिन वो बाहर नहीं निकालता जैसे ही है तो उसके ऊपर बैठ जाती कौन? महामंगा, पेटीकोट शासन, पर्दा शासन, पंद्रह सौ साठ से पंद्रह सौ बैसठ तक, है ना। तो उसके काल में था जरूर, वो इक्कीस साल से संभाल रहा है, और वैसे ये कब संभाला? तेईस साल। तेईस साल की उम्र में, मतलब इमेजिन करो तुम खुद को, सर खाली प्री करें या प्री प्लस मेंस करें, सर व्यापम का पोस्ट आएगा क्या? सर व्यापम पढ़ लें? समझ ही नहीं आ रहा है लोगों को कि भाई पढ़ाई विषय की होगी, पढ़ाई विषय की होती है। अगर आपको विषय का ज्ञान है तो व्यापम पढ़ ले, मतलब क-, तुमको क्या लगता है व्यापम में कभी गिरिया के युद्ध नहीं पूछेगा क्या? वहीं, वहीं पे ज्यादा पूछेगा, बल्कि व्यापम में ही पूछेगा। और व्यापम में बल्कि खतरा यह है कि अगर तुम एक प्रश्न का उत्तर नहीं दिए, एक नंबर से पीछे रह गए, रिजेक्टेड, क्योंकि वहां नंबर का खेल है। प्री में तो क्वालिफाई होना है किसी और तरीके से, मतलब आपको पता है 200 नंबर में अगर आप 120 तक लाते हो आप सेफ जोन में हो लगभग, हर बार की बात नहीं है, आजकल जो चल रहा है वो बता रहा हूं। पता चला यहां मैं डायलॉग मारा, उसी को तुम लोग याद रख लिए, कट ऑफ 140 चल दिया 19 की तरह, 2019 में ज्यादा चल दिया था ना, तो कट ऑफ जो है हर साल स्टूडेंट ही डिसाइड करते हैं भाई साहब, कट ऑफ कोई डिसाइड नहीं करता है, लेकिन मोटा मोटी हिसाब 100 120 हम लोग मान सकते हैं, हाँ कि ना? समझ गया बात को? तो यहां इस उम्र में Vyapam, PSC, pre plus mains, interview की तैयारी कैसे करें ये नहीं हो पा रहा है। और ये क्या है, नवाब बना है। क्या बना है ये? ना। और इसके नवाब बनते ही इसके जिंदगी में दुश्मन है, और दुश्मन ऐसे वैसे नहीं, सीधा इसका गला काटने के लिए उतारू हैं। कौन कौन? शौकत जंग, घसीटी बेगम। और शौकत जंग को फुल सपोर्ट कर रहा है कौन? अंग्रेज। अब बताओ ये कितने दुविधा का विषय बन गया किसके लिए? सिराजुद्दौला के लिए। उसको पता है अंग्रेज क्या कर रहे हैं, किसी प्रकार उसको धोखा दे रहे हैं, आंतरिक राजनीति में हस्तक्षेप कर रहे हैं। दूसरी तरफ शौकत जंग उसके खिलाफ खड़ा हो गया है। और तीसरी बात, ये लोग किलेबंदी भी कर रहे हैं, अपने लिए कर रहे हैं, भले ही सिराजुद्दौला के खिलाफ नहीं कर रहे हैं, अंग्रेज फ्रांसीसियों के डर से, फ्रांसीसी अंग्रेजों के डर से कर रहे हैं, लेकिन किलेबंदी कर तो रहे हैं, हाँ कि ना? तो ये गंभीर स्थिति बन गई। नाना जी ने क्या बोला था? यूरोपियों को मधुमक्खी की तरह रखो, शांत रहो, उनको अपना काम करने दो, वो शहद देंगी, अगर छेड़ोगे तो डंक मारेगी, बोला था ऐसा। लेकिन दूसरा बात यह भी तो बोला था कि वो अपने हमारे आंतरिक राजनीति में हस्तक्षेप ना करने दो उनको, दूसरा कभी किलेबंदी ना करने दो। अलीवर्दी खान ने भरपूर कोशिश किया और वो वैसा रखा, लेकिन इसके टाइम तक परिस्थितियां बदल गई ना। तो जब परिस्थितियां बदल गई तो इस वजह से सिराजुद्दौला को हस्तक्षेप करना पड़ता है। क्या हस्तक्षेप करता है, अब सुनो ध्यान से। सिराजुद्दौला क्या करता है, सिराजुद्दौला का अंग्रेजों के विरुद्ध कार्यवाही, सिराजुद्दौला अंग्रेजों के विरुद्ध कार्यवाही क्यों करता है, क्या-क्या कारण हो सकते हैं अंग्रेजों के विरुद्ध कार्यवाही के पीछे? कारण, कारण नंबर एक, कारण नंबर एक, अंग्रेजों द्वारा शौकत जंग को साथ देना। शौकत जंग, शौकत जंग एवं घसीटी बेगम घसीटी बेगम का साथ देना। अगर इसका साथ दे रहे हैं, इसका मतलब वो क्या कर रहे हैं, अपने नवाब के खिलाफ गद्दारी कर रहे हैं ना। तो एक नवाब तो भाई एक्शन ले सकता है कि तुम मेरे खिलाफ क्या कर रहे हो, षड्यंत्र रच रहे हो। एक दूसरी बात, दूसरी बात थी राजवल्लभ, राजवल्लभ को शरण देना, राजवल्लभ को शरण देना। अब ये राजवल्लभ कौन है इसको समझो। राजवल्लभ कृष्ण वल्लभ क्या थे, ये लोग इसी शौकत जंग और घसीटी बेगम के ही क्या थे, वफादार लोग थे। कौन कौन? राजवल्लभ और उसका बेटा कृष्ण वल्लभ। तो फिलहाल राजवल्लभ की बात करते हैं। राजवल्लभ के पास में घसीटी बेगम के सारी संपत्ति का जानकारी था कि उसकी संपत्ति कहां रखी है, और वो बंगाल का भगौड़ा है। बंगाल का भगौड़ा, देखो संघर्ष हो रहे थे, छोटे छोटे युद्ध वगैरह हो रहे थे। राजवल्लभ के ऊपर बंगाल राज्य की तरफ से क्या क्या है, मुकदमा दायर किया गया है, उसको वास्तव में अपने नवाब के सामने प्रस्तुत होना था। वो क्या है, बंगाल का गुनाहगार है, उसके पास में संपत्ति का हिस्सा है, घसीटी बेगम वाली संपत्ति उसके पास है, और भी उसने कई प्रकार क्या किए हैं, कांड किए हैं। तो कायदे से राजवल्लभ किसका गुनाहगार है, सिराजुद्दौला का। तो उसको किसके कोर्ट में पहुंचना चाहिए, किसके दरबार में जाना चाहिए, सिराजुद्दौला के। जबकि राजवल्लभ को छुपा के रख लिए कौन, अंग्रेज लोग। कौन छुपाए हैं, अंग्रेज। तो अगर अंग्रेज राज्य के अपराधी को शरण देंगे तो वो अंग्रेज भी क्या हुए, अपराधी हुए कि नहीं हुए? इस भाई साहब ने बोला अंग्रेजों को कि मुझे राजवल्लभ वापस करो, अंग्रेज मना कर दिए, बोले हम नहीं जानते कहां है, हम नहीं करेंगे वापस। तो गुस्से का दूसरा कारण समझ में आ रहा है, हाँ गे ना। तीसरा, दस्तक का दुरुपयोग। दस्तक का दुरुपयोग, जानते हो दस्तक क्या है? अरे आज ही की क्लास में तो बताया अभी, क्या है एक फ्री व्यापार के लिए क्या है, अधिकार पत्र। जिसके पास भी दस्तक है उससे टैक्स नहीं लिया जाएगा। अंग्रेज क्या कर रहे थे, ये भाई साहब लोग फोटोकॉपी कर करके न केवल अंग्रेजों को बल्कि भारतीय व्यापारी को भी बांट दिए, जाओ जाओ तुम लोग भी ले लो, तुम लोग भी दस्तक रखो, तुम लोग भी दस्तक, कोई टैक्स नहीं देगा। अरे राज्य को पैसा कैसे मिलेगा? सिराजुद्दौला खुद खेती करने जाएगा क्या? राज्य के पास पैसा कैसे आएगा कि वो सामान बेचेगा, आओ धान लो। अरे नवाब, नवाब को, राजा को पैसा कैसे मिलता है बताओ? टैक्स चोरी करना एक अपराध क्यों है? टैक्स से ही तो हमारे शासन तंत्र को, प्रशासन को पैसा मिलेगा, जिससे राज्य का काम होगा ना। हाँ कि ना? ये जो एक रुपए दो रुपए किलो चावल बट रहा है, ये जो इतना सब्सिडी मिल रहा है, इतनी सारी योजनाएं चल रही हैं, करोड़ों करोड़ों रुपए वो लोग जो घोषणा कर दे रहे हैं हमारे नेता लोग, ये घोषणा किसके सहारे होता है? हमारे पूंजीपति वर्ग के सहारे।
टाटा, अंबानी, बिरला, ये लोग जितना भी टैक्स दे रहे हैं उसके सहारे हो रहा है, या आप और हम भी जो टैक्स देते हैं, इनकम टैक्स देते हैं, उसके सहारे। मैं बड़े-बड़े लोगों का नाम ज्यादा ले रहा हूं, उनका तो जाता ही है बड़े अमाउंट, बाकी हर छोटा बड़ा व्यक्ति, या आप वस्तु खरीदते हुए आप जो टैक्स देते हो वो सारा का सारा इसी टैक्स को तो घुमा, घुमा फिरा के सब्सिडी के तौर पर दिया जाता है, हाँ कि ना। तो कुल मिलाकर के इन लोगों ने दस्तक का दुरुपयोग करना चालू किया। राज्य को पैसा ही नहीं मिलेगा तो काम कैसे करेगा? अर्थव्यवस्था तोड़ने की साजिश। चौथा, किलेबंदी। और सबसे बड़ा कारण क्या बना? किलेबंदी। जब ये लोग किलेबंदी करना चालू किए तो सिराजुद्दौला ने मना किया, बोले भाई देखो तुम लोग को लड़ना है, तुम कर्नाटक क्षेत्र में लड़ रहे हो, तुम वहां लड़ते रहो, तुमको इधर लड़ने की जरूरत नहीं है, ना ही यहां पर किलेबंदी करना है। फ्रेंच, फ्रांस, फ्रांस को भी बोला तुम भी निकलो यहां से, व्यापार करना करो, जाके उधर लड़ना है लड़ते रहो तुम लोग, क्योंकि वो देख रहा है ना हैदराबाद और कर्नाटक की स्थिति क्या होते जा रही है, लगातार मरते जा रहे हैं लोग बाग। इसने इनको भगाने की कोशिश की और किलेबंदी के लिए मना किया। फ्रांसीसी मान गए, चंद्रनगर की किलेबंदी नहीं हुई। अंग्रेज बोले भाड़ में जाओ तुम, हम तो किलेबंदी करेंगे। अंग्रेजों ने बात नहीं मानी किसकी? सिराजुद्दौला की। अब अगर अंग्रेज बात नहीं मान रहे हैं, अब बताओ इतनी सारी बातें अगर हो रही है तो क्या सिराजुद्दौला एक नवाब होने के नाते अब भी शांत बैठा रहता तो उचित होता क्या? तो तुम लोग एग्री करते हो सिराजुद्दौला को आक्रमण कर देना चाहिए? करते हो कि नहीं करते हो? तुम लोग बोलेगा तो करवाएंगे आक्रमण, नहीं तो छोड़ दें, रहने दे। करवाएं कि नहीं करवाएं भाई? कारण स्पष्ट हो रहा है तब तो भैया बनता है। अब तुम लोग भी बोल रहे हो तो क्या बोल देंगे हम लोग? सिराजुद्दौला आक्रमण। किसके ऊपर आक्रमण? अंग्रेजों के ऊपर। अंग्रेजों के ऊपर कर दिया इसने आक्रमण। अभी देखो शौकत जंग को अभी निपटाया नहीं, शौकत जंग अभी है, तो अंग्रेजों के ऊपर आक्रमण करेगा वो। आक्रमण कब कैसे करेगा वो देखेंगे, पहले इसको नोट करो। चलो कर लिया ना इतना, देखते हैं अब आक्रमण करवा देते हैं सिराजुद्दौला को। आक्रमण थोड़ा सा स्टेप बाय स्टेप यहां पर समझ लेते हैं हम लोग, क्या समस्याएं थी, काहे ये आक्रमण कर रहा है, समझ में आया कि नहीं आया? देखो क्वेश्चन एग्जाम में आता है प्लासी का युद्ध क्यों हुआ था, प्लासी का युद्ध क्यों हुआ था में लोग बाग फिर बोलने लगते हैं क्या वो दस्तक का दुरुपयोग वगैरह वगैरह। नहीं, प्लासी का युद्ध उसलिए नहीं हुआ था। स्टेप बाय स्टेप इसलिए मैं आपको क्लियरली बताते जा रहा हूं। प्लासी के युद्ध का कारण क्या था एक शब्द में हम लोग बताएं, बताएंगे, डिफाइन करेंगे, या शायद मैं पिछली कुछ कक्षाओं में इस शब्द का प्रयोग कर चुका हूं। ध्यान से सुनो और समझो इस बात को दोबारा। क्या आप लोगों ने बताया कि सिराजुद्दौला को आक्रमण कर देना चाहिए? सिराजुद्दौला का मूड नहीं था। आप लोगों ने बोला कि इतना अत्याचार जब हो ही रहा है तो आक्रमण कर दो। सिराजुद्दौला आप लोग की बात को मानते हुए चार जून, कब की बात है भाई? चार जून सत्रह सौ छप्पन को। कब? चार जून सत्रह सौ छप्पन को। ये आक्रमण कर देता है, आक्रमण कर देता है कहां? कासिम बाजार। कहां आक्रमण कर देता है भाई? कासिम बाजार में आक्रमण कर देता है। मजबूर था बेचारा, कैसे करेगा, इज्जत भी तो बचाना है ना, नवाब है और यहां अंग्रेज क्या कर रहे हैं, लगातार कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ हरकत कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में परेशान होकर के चार जून सत्रह सौ छप्पन को आक्रमण कर दिया किसने? सिराजुद्दौला ने कासिम बाजार पर। और अंग्रेजों ने जब देखा का सिराजुद्दौला का रौद्र रूप और देखा उसकी सेना को, अंग्रेजों ने कर दिया आत्मसमर्पण। बोले भैया ना, नहीं करना लड़ाई। क्या बोल रहे थे आप? शांत रहना बोल रहे थे, नहीं करना किलेबंदी बोल रहे थे, नहीं करेंगे। अंग्रेजों ने क्या कर दिया यहां पर? अंग्रेज यहां से कुछ तो भाग गए, भागे या फिर कुछ आत्मसमर्पण कर दिए। कौन? कुछ आत्मसमर्पण कर दिए। कौन? अंग्रेज। अंग्रेजों ने ऐसा हरकत किया और कासिम बाजार का आक्रमण जो है ये क्या रहा? सफल रहा सिराजुद्दौला। लेकिन अभी भी अंग्रेजों का जो प्रमुख सेनापति है वो नहीं पकड़ाया है। कौन है सेनापति अभी फिलहाल यहां का? कौन है? क्लाइव। कौन है? पेड्रो, हॉलवेल, ना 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 हॉलवेल नहीं, होल्ट, बोल्ट, बोल्ट, फोर्ड। कौन है? फोर्ड। बात है सोलह जून सत्रह सौ छप्पन की। कब की बात है? सोलह जून सत्रह सौ छप्पन की। अंग्रेजी सेनापति फोर्ड, क्या नाम है? अंग्रेजी सेनापति, सेनापति फोर्ड। ये जो है अंग्रेजी सेनापति फोर्ड, इसके ऊपर आक्रमण करता है दोबारा कौन? सिराजुद्दौला। पहला आक्रमण कब किया इसने? चार तारीख को। दूसरा आक्रमण अंग्रेजी सेनापति फोर्ड के ऊपर आक्रमण करता है कहां? कलकत्ता में। कहां आक्रमण करता है भाई? कलकत्ता। और यहां पर ये जो फोर्ड है वो यहां से भाग जाता है। अंग्रेजी सेनापति फोर्ड क्या होता है भाई? भाग जाता है। ये जब भागता है तो यहां पर चार्ज ले लेता है कौन? यहां पर अंग्रेजी सेनापति, नाम है इसका हॉलवेल। क्या नाम है इसका? हॉलवेल। और हॉलवेल जो है, हॉलवेल जो है ये लड़ता है किसके साथ? सिराज के साथ। किसके साथ लड़ता है भाई? सिराज के साथ लड़ता है। कहां? कलकत्ता में। अंग्रेजी सेनापति, प्रमुख सेनापति फोर्ड रहता है, लेकिन वो भाग जाता है, तो कौन लड़ता है?
ये हॉलवेल लड़ता है सिराज के साथ, सिराज जीत जाता है, हॉलवेल हार जाता है। और ये जो है इसका ये जीत जाता है, कब जीत जाता है? 20 तारीख को। कब जीत जाता है ये? 20 जून को ये जीत जाता है। और 20 जून को जीत करके वहीं पर बढ़िया इन लोग का क्या है, आपस में अब संधि समझौता करके सिराजुद्दौला बता रहा था देखो भाई तुम लोग को व्यापार करना है करते रहो, मैं तुम लोग को किलेबंदी से और ये मेरे भाई के साथ जो मिल करके तुम लोग ये षड्यंत्र रचे इन चीजों से परेशान हो, तो ये सब हरकत नहीं करोगे, चुपचाप अपना काम करोगे तो मुझे कोई आपत्ति नहीं है। ये सब इन लोग के बीच बातचीत चलते रहता है। अब बढ़िया पार्टी चलता है। अब सैनिकों की पार्टी जा ही रहे हो आप, जब तक जाम ना छलके होगा नहीं। तो यहां पर एक इतिहासकारों के द्वारा तो नहीं, कुछ इतिहासकार इस बात को बताते हैं, कुछ जगह इसका उल्लेख मिलता है कि एक अंग्रेजी अधिकारी, अंग्रेजी सेना जो अधिकारी था, एक सैनिक था, वो सिराज के एक सेनापति को बात बात में ही मार देता है और इस तरीके से लड़ाई थोड़ा सा बढ़ जाता है। क्या बढ़ जाता है? लड़ाई इनके बीच में बढ़ जाता है। अब ऐसी स्थिति में जब इनके बीच में थोड़ा सा गहमा गहमी बढ़ जाता है, मतलब संधि हो रहा था, 20 तारीख की रात को सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन गड़बड़ हो जाता है और अंततः अंग्रेजों को झुकना पड़ता है। और इस तब फिर सिराजुद्दौला पूछता है, ये जो मैं बात बता रहा हूं इसमें से आधी बात एक किताब अलाइव द वंडर में लिखी हुई है। कहां पर लिखी हुई है? अलाइव द वंडर में। ये अलाइव द वंडर, भारतीय इतिहासकार इस कहानी को सत्य नहीं मानते, भारतीय इतिहासकार, आधुनिक इतिहासकार इस कहानी को सत्य नहीं मानते, लेकिन आपको कल को एग्जाम में ना आ जाए इसलिए मैं बता रहा हूं, जरूर आपको जानना चाहिए। क्या अंग्रेजी इतिहासकारों के अनुसार एक किताब है, नाम है उसका क्या? अलाइव द वंडर। क्या नाम है भाई? Alive the wonder. Alive the wonder नामक किताब के अनुसार, जिसके लेखक कौन है? खुद हॉलवेल। लेखक कौन है? हॉलवेल। हॉलवेल ने एक किताब लिखी है अलाइव द वंडर, उसके अनुसार सिराजुद्दौला ने क्या किया, उस थोड़ा अंग्रेजों और बंगा यहां पर सिराजुद्दौला सैनिकों के बीच जो झड़प हो गया उसके चक्कर में इसने क्या किया, इसने एक काल कोठरी की घटना को अंजाम दिया। क्या किया भाई कि इसने 20 जून की रात, 20 जून की रात एक 14 बाई 18 फुट के 18 फीट के कमरे में कमरे में 146 अंग्रेजों को बंद कर दिया। अंग्रेजों को बंद। जून का महीना है, गर्मी के मारे क्या हाल होगा, गर्मी छोड़ो, इतने छोटे कमरे में इतने लोग को भरेगा, क्या हाल होगा। और इसने बताया कि 21 जून की सुबह, 21 जून की सुबह कुल 23 जिंदा बचे थे और बाकी 123 मारे गए, बाकी 123 मारे गए। इसी घटना को कहा जाता है काल कोठरी की घटना। क्या बोलते हैं इसको भाई? काल कोठरी की घटना। अगर आपको हिंदी में पूछेगा काल कोठरी की घटना, तब तो आप समझ जाओगे। इंग्लिश में इसको बोला जाता है क्या? ब्लैक होल बोल देते हैं। ये ज्योग्राफी वाला ब्लैक होल नहीं है, व्हाइट डॉर्फ ब्लैक होल वो वाली ब्लैक होल नहीं है। ये ब्लैक होल इंसिडेंट जो है यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे, ये काल कोठरी की घटना कौन सी है? 21 जून की सुबह या 20 जून की रात को जो घटना घटित होती है, सिराजुद्दौला के बारे में बताया किसने? हॉलवेल ने अलाइव द वंडर में, कि 123 अंग्रेजी अधिकारी मारे जाते हैं, अंग्रेजी सैनिक मारे जाते हैं, 23 लोग केवल जिंदा बचते हैं और जिंदा बचने वालों में मैं खुद हूं बोलता है कौन? हॉलवेल। कौन बोलता है ऐसा? हॉलवेल। ऐसी हरकत की सिराजुद्दौला में, ऐसा कौन बता रहा है? हॉलवेल बता रहा है। क्लियर है बात? हाँ कि ना? ऐसी घटना के बारे में जिक्र किया किसने? हॉलवेल ने। और इसी समय फिर हॉलवेल बोलता है कि चूंकि मैं जिंदा बच गया इसलिए फिर मैं दौड़ा दौड़ा भागा भागा आया किसके पास? क्लाइव भैया के पास। किसके पास आया भाई? क्लाइव के पास आया। और क्लाइव को जानकारी दी किसकी? काल कोठरी की घटना की। काल कोठरी की घटना की जानकारी इसने दी किसको? किस हॉलवेल ने किसको दी? क्लाइव को। तो यहां पर ये जून में निकला और जा करके पहुंचा क्लाइव के पास। अब क्लाइव क्या रिएक्ट करेगा उससे पहले एक और घटना घटित हो गई है। क्या घटना घटित हो गई है? सिराजुद्दौला ने क्या किया? अब देखो, अंग्रेजों को इसने परास्त कर दिया कासिम बाजार में, अंग्रेजों को इसने परास्त कर दिया कलकत्ता में, और इसने कलकत्ता का नाम जैसे ही इसने क्या किया, जीता, ये जीता 20 जून को ये जीत गया था। उसके बाद इसने क्या किया था, कलकत्ता का नाम इसने रख दिया था अलीनगर। क्या नाम रख दिया था भाई? अलीनगर इसने नाम रख दिया था। किसका? कलकत्ता का। तो दूसरी तरफ जो शौकत जंग है वो और जलन में आ रहा है। अब शौकत जंग को अंग्रेजों का साथ भी नहीं मिला क्योंकि अंग्रेजों को कूट दिया है आदमी पहले ही। तो शौकत जंग जो है आक्रमण करता है। बात है अक्टूबर, अक्टूबर 1756, 1756 की। और एक युद्ध होता है, नाम है मनिहारी का युद्ध। कौन सा युद्ध होता है भाई? मनिहारी का युद्ध होता है। मनिहारी का युद्ध किसके किसके बीच हुआ है? तो याद रखिएगा ये हुआ है ये उड़ीसा वाले भाई शौकत जंग, और इसी का साथ दे रही थी कौन? ये घसीटी बेगम। मेनली तो लीडर शौकत जंग ही था, घसीटी बेगम भी साथ थी, वर्सेस सिराज। जीतेगा कौन? जीतेगा कौन? सिराज जो है ये जीतेगा, ये जीत गया और शौकत जंग हारा भी और इसको मार भी दिया। किसने? सिराजुद्दौला ने। कि भाई इतने दिन तक समझा रहा है कि भाई तू ज्यादा मत उचक, अभी मैं ही गद्दी पर बैठूंगा, तू शांत रह। शौकत जंग नहीं माना, बार बार आक्रमण आक्रमण किए जा रहा था। इसलिए फिर मनिहारी के युद्ध में सत-, अक्टूबर 1756 में शौकत जंग की क्या कर दी जाती है? हत्या। और फिर घसीटी बेगम के पास जाता है, बोलता है कैसे मौसी, अब तोर का हाल चाल, क्या करना तुही बता, अब मौसेरे भाई को निपटा दिया है। अब मौसी के गर्दन में तलवार रख के पूछ रहा है कि अब यहां से तुम शांत रहना सीखोगे कि अभी भी तुमको राज्य चाहिए? अगर मौसी बन के रहना है चुपचाप चलो कहां, बंगाल, हमारे घर में रहोगे, ढाका वाका जाने की जरूरत नहीं, तुम फिर षड्यंत्र रचोगे। कहां रहना है तुमको? बंगाल, मतलब मुर्शिदाबाद में, उधर ही रहना है साथ में, और इधर उधर नौटंकी नहीं करना है, मतलब एक प्रकार से अपने घर में नजर बंद। मौसी है ना, मां समान है, इससे ज्यादा अच्छा ऑप्शन और क्या दे सकता था बताओ? या तो नहीं मानोगे तो यहीं काट दूंगा, या तो फिर चलो घर चुपचाप। तो घसीटी अरे बेटा कहा, मैं जबरदस्ती भाग गई थी शौकत जंग, मैं क्या करूंगी राजपाट लेकर के, तू तो बेटे समान है, जैसे शौकत जंग वैसी तू, एक काम कर तू बैठ जा गद्दी पर, मैं कहा रसगुल्ला पहुंचाते रहना। हाँ, घसीटी बेगम कहां चली गई? चुपचाप अभी बैठ गई। और एक प्रकार का ये जो आंतरिक खतरा था सिराज के लिए, अब क्या हो गया, वो बंद। और सिराज की नजरों में बाहरी खतरे को भी उसने हटा दिया है, सिराज की नजरों में बाहरी खतरे को भी हटा दिया है। लेकिन हॉलवेल कहां गया है? और अब क्लाइव क्या करेगा? क्लाइव यहां से निकलेगा, अकेला नहीं, वॉटसन के साथ। किसके साथ? वॉटसन नौसेना शक्ति लेकर के आ रहा है, और यहां पर क्लाइव जो है ये स्थल सेना लेकर के आ रहा है। और सिराजुद्दौला बैठ करके खबर सुन लेता है कि दोनों तरफ से मुझे घेरा जा रहा है, अब सिराज करेगा कुछ तिकड़म। कल होगी प्लासी और बक्सर दोनों का युद्ध। ठीक है बात? ठीक है। अच्छा कल शनि रविवार हो गया क्या? ठीक है, ऐस करो फिर मंडे होगी क्लास। ठीक है बात? चलो तो टेस्ट के बाद कर लेंगे ना यार, कहां तुम लोग टेस्ट, क्या ज्ञानी पुरुष हो तुम लोग, और महिला भी पंद्रह मिनट में दिला दोगे तुम लोग टेस्ट। ठीक है, ज्यादा क्वेश्चन नहीं रहेगा, पच्चीस क्वेश्चन का टेस्ट एकदम पंद्रह मिनट दिला लेना। ठीक है, चलो।